जय द्वारकाधीश, नमस्ते दोस्तों। तो फ्रेंड्स देखिए आपके सामने mamara और गुड़ है। तो चलिए इसकी हम एक मज़ेदार रेसिपी बनाते हैं, mamara ke laddu. उसके लिए कढ़ाई में हम ये गुड़ डालेंगे और गुड़ का हमें पाक करना है अच्छे से। गुड़ का पाक चाशनी भी बोल सकते हैं, कुछ भी बोल दीजिए। तो ये गुड़ ना बहुत बड़ा ही था तो मैंने ये चाकू से तोड़ तोड़ के ऐसा किया है। इसे भी छोटे टुकड़े कर सकते हैं। तो ये अभी मैं स्लो टू मीडियम आंच पे ना इसको गुड़ को अच्छे से पिघला लूँगी और बीच बीच में ना इसको तोड़ते भी जाऊँगी। देखिए फ्रेंड्स, इतना गुड़ ना मेल्ट हो गया है और इसको हम ना छोलने की वजह से बीच बीच में ना ये तोड़ते जाएँगे ताकि हमारा गुड़ मतलब जल्दी मेल्ट हो जाए। तो हम इसके लड्डू बनाएँगे mamara के साथ मिक्स करके। और ये बिल्कुल मैं धीरे आंच पे इसकी चाशनी बना रही थी। कोई कोई गुड़ ना बड़ा था तो जो मतलब हार्ड बहुत लग रहा था, पिघलने टाइम लग रहा था। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा गुड़ पिघल चुका है पूरा। और ये जो गुड़ में बबल्स आ गए हैं ना, यानी कि बस अब ये हमारी चाशनी होने ही वाली है। आप इस स्टेज पे भी मतलब बंद कर सकते हैं या थोड़ा सा आपको ज़्यादा मतलब कड़क चाहिए ना चाशनी तो आप और रख सकते हैं। और हम ऐसे चाशनी को ना ये चेक कर सकते हैं कि ये हुआ कि नहीं हुआ फ्रेंड्स। तो हम ना इस स्टेज पे भी बंद कर देंगे तो भी लड्डू अच्छे बनेंगे। और एक दो मिनट पकाए ना तो लड्डू थोड़ा से ना ज़्यादा कड़क होंगे, जैसे आपकी अपनी चॉइस। तो फ्रेंड्स देखिए मैं ना फिर फिर से इसको मतलब चेक कर रही थी, थोड़े से कड़क लड्डू मुझे रखने थे। तो बस मैं ना अब गैस बंद कर दूँगी, क्योंकि ये ठंडा होगा ना तो ये बहुत कड़क हो जाएगा ये लड्डू। तो बस इस स्टेज पे ना मैंने गैस को बंद कर दिया था। और ये बबल्स आ जाते ना तो भी चाशनी हो गई। और इसमें मैंने ना 200 ग्राम mamara मिलाए थे और इसको हम बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये लड्डू बनाने में ना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जो भी बस ये चाशनी को हम अच्छे से कर लें, क्योंकि चाशनी परफेक्ट करनी चाहिए फ्रेंड्स, वरना ना कभी-कभी लड्डू मतलब चाशनी अच्छे से नहीं पकती, पाक अच्छे से नहीं होता ना तो लड्डू हमारे एकदम से बिखर जाते हैं, नहीं चिपकते हैं। और ज़्यादा भी कड़क हो जाए ना तो लड्डू मतलब ज़्यादा चाशनी में भी बहुत कड़क हो जाते हैं। तो बिल्कुल परफेक्ट चाशनी बननी चाहिए। और इसके बाद हम ये अच्छे से मिला के देखिए ऐसे गोल गोल लड्डू बना लेंगे अच्छे से कस कस के। और फ्रेंड्स इसको ना हम पानी हाथों में लगा के बनाएँगे।
क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ही गर्म होता है और ये लड्डू बनाने का प्रोसेस हमें गरम गरम ही करना पड़ता है फ्रेंड्स। तो अगर कोई और है फैमिली में तो आप एक दो जन की मदद ले सकते हैं, जैसे सारे लोग बना लेना तो जल्दी बन जाएँगे। क्योंकि फिर ये होता है ना कि ये ठंडा हो जाता है तो हमें वापस गर्म करना पड़ता है, क्योंकि ठंडा हुआ तो ये बन नहीं पाएगा। तो इसीलिए ना गरम गरम बांधने पड़ते हैं लड्डू। लेकिन ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और ये गुड़ के होते हैं तो सर्दियों में तो गुड़ बहुत ज़्यादा ही फ़ायदा करता है। तो हम सभी को ये खाने चाहिए टेस्टी ये Mamara गुड़ के लड्डू। तो फ्रेंड्स, मेरी ये Mamara गुड़ के लड्डू तैयार हैं। तो ये मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय द्वारकाधीश फ्रेंड्स।